नमस्कारम सदगुरु। ये कहा जाता है कि अविवाहित रहना अध्यात्म में आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी है। क्या आप इसके बारे में समझा सकते हैं?
अविवाहित रहना इस शब्द का मतलब या इसका अनुवाद ब्रह्मचारी नहीं है।
Is not the brahmacharya.
ब्रह्मचर्य का मतलब ब्रह्म मतलब ईश्वर, चर्य मतलब रास्ता। आप ईश्वर को पाने के रास्ते पर हैं, ये ब्रह्मचर्य है। अविवाहित रहने का मतलब सिर्फ़ शरीर और उससे ज़्यादा मन की
Is yourself back from the
सहज तीव्र इच्छाओं को दबाकर रखने के भौतिक पहलुओं से है।
which is going on in the body.
तो अविवाहित रहना ऐसा कहना सही नहीं होगा जब हम कहते हैं ब्रह्मचर्य।
Brahmacharya.
तो इसका मतलब है कि आप अपनी ऊर्जाओं को इस तरह से ढालने के लिए काम कर रहे हैं कि आपकी खुशी, आपका प्रेम, हर चीज़ जो आपको चाहिए आपके अपने भीतर है। आपको यह जानने के लिए जीवन में काफ़ी अनुभव है कि कोई भी व्यक्ति, चाहे वो कितना ही प्यारा क्यों ना हो, चौबीसों घंटे भरोसेमंद नहीं होता। है कि नहीं? हाँ? हाँ या ना? हाँ। आप सभी को यह जानने के लिए काफ़ी अनुभव है है ना? वो कितने ही प्यारे और अच्छे क्यों ना हो। दुनिया में कोई भी आपकी खुशी और प्रेम बनाए रखने के लिए चौबीसों घंटे भरोसेमंद नहीं हो सकता, है ना? क्या आपने ये महसूस किया है या आपको अभी भी उम्मीद है?
So it's out of this wisdom, because if one wants to really know higher dimensions of life,
क्योंकि अगर कोई सही में ऊँचे आयामों को जानना चाहता है तो उसके भीतर निरंतर शांति और खुशी का एहसास होना ज़रूरी है। अगर ऐसा नहीं होगा तो आप किसी चीज़ के पीछे भागेंगे। अगर आप लगातार शांति और आनंद का अनुभव नहीं करते हैं तो आप आनंद पाने की कोशिश में मजबूरन कुछ करेंगे। तो एक ब्रह्मचारी वो व्यक्ति है जो अपनी ऊर्जाओं को इस तरह से ढालने की कोशिश कर रहा है कि शांत और आनंदमय होना सब उसके हाथ में हो। इसके लिए वो किसी का सहारा नहीं लेगा। क्या सभी ब्रह्मचारी वहाँ तक पहुँच गए हैं? यह मुद्दा नहीं है। वो इसके लिए कोशिश कर रहे हैं। उन्हें सपोर्ट की ज़रूरत है, स्वयं के लिए यह संभव बनाने के लिए माहौल की ज़रूरत है। यह छोटा काम नहीं है जिसका बीड़ा उन्होंने उठाया है। अगर एक बार व्यक्ति इस तरह से बन जाए कि उसकी शांति, उसका प्रेम, उसकी खुशी किसी और पर निर्भर नहीं है, तो इसका मतलब उसके पास दूसरे आयाम में छलांग लगाने के लिए ज़रूरी चीज़ें हैं। अगर ऐसा नहीं है तो ज़ाहिर है कि वो मजबूरन कामों में बंध जाएगा।
तो ब्रह्मचर्य के एक आयाम का बुनियादी मतलब है कि एक आदतन मजबूर व्यक्ति से जागरूक व्यक्ति बनना। आप अपनी आदतन मजबूरियों को हर तरीके के रोमांच से सजा सकते हैं, लेकिन क्या आपने देखा है कि यह मजबूरन बर्ताव है? हाँ, ये एक जागरूक बर्ताव नहीं है। आपके साथ पूरी दुनिया हो सकती है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यह मजबूरन बर्ताव है। आप इसके बारे में कविताएँ लिख सकते हैं, आप इसके बारे में बहुत अच्छी कहानियाँ लिख सकते हैं, आप इस पर फिल्में बना सकते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर यह मजबूरन बर्ताव है जिसे आप इतने सारे सुंदर कपड़ों से ढकना चाहते हैं जिससे आपको वास्तविकता का सामना न करना पड़े। मैं आपके जीवन से सारा रोमांस निकालने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, ठीक है? एक बार किसी के समझ में यह आ जाए कि मैं मजबूरन गतिविधियों में लगा हुआ हूँ, तो मैं वहाँ नहीं जाऊँगा जहाँ मैं जाना चाहता हूँ, है कि नहीं? हाँ, अगर कोई अपने जीवन में आदतन मजबूर है तो उसका एक लक्ष्य रखना या निश्चित जगह पर पहुँचने का सवाल ही नहीं है। मजबूरन काम करने का मतलब है गुलामी की गहरी भावना, है कि नहीं? तो जिसने भी ये महसूस कर लिया, सहज रूप से वो जागरूक बनना चाहेगा। तो हमने इस समझ के साथ कहा कि अगर आप वाकई एक रास्ते पर चलना चाहते हैं तो आपको मजबूरन आदतें छोड़कर जीवन के हर पहलू में जागरूकता लानी चाहिए। तो यही ब्रह्मचर्य है। अविवाहित रहना एक भद्दा शब्द है, क्योंकि जरूरी समझ के बिना, जरूरी साधना और ऊर्जा के बिना आप बस अपने आप को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप भुगतेंगे। अगर आपकी ऊर्जाएँ इस तरह से हैं कि आप हर समय अद्भुत हैं, अपने आप में वाकई अद्भुत हैं, आपको इन चीजों के लिए किसी और की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना? अरे मैं ऐसा नहीं हूँ, मैं क्या करूँ? जैसा कि मैंने बताया, ये चीजें तब तक नहीं आती हैं जब तक आप इस तरफ कुछ कोशिश नहीं करते। कोई भी मजबूरन आदतों के पैटर्न के साथ जीवन आराम से बिता सकता है। आप जीवन को उसके हिसाब से होने दे सकते हैं। मुझे पता है अभी नए जमाने की फिलॉसफी है, ऐसे होने दो। हालाँकि मुझे नहीं पता कि वो क्या होने देना चाहते हैं। देखिए, जीवन का हिस्सा होना, जीवन की प्रक्रिया में सतह पर शामिल होना एक बात है, इसके मूल में होना दूसरी बात है।
प्रकृति दो अलग अलग स्तरों पर है। प्रकृति का एक पहलू अपने संरक्षण और प्रजनन के अलावा और कुछ नहीं जानता। यह प्रकृति की सतह है। अगर आप अपनी प्रकृति लें, अगर आप इस शरीर की प्रकृति लें, यह केवल अपना संरक्षण और प्रजनन जानती है, ये और कुछ नहीं जानती। तो अगर आप अपनी भौतिक प्रकृति के हिसाब से चलते हैं तो आप यही सब करेंगे। ज़िंदा रहना और प्रजनन, खाना, सोना, प्रजनन और मर जाना, बस इतना होगा अगर आप अपने शरीर के हिसाब से चलेंगे। लेकिन वहीं पर एक दूसरी प्रकृति आपके भीतर है जो विस्तार की चाहत रखती है। अगर आप इसे पूरी सृष्टि दे दें तो यह इसे निगल जाएगी और फिर भी भूखी रहेगी। हाँ? आपके पास यह है कि नहीं? अगर आप इसे पूरी सृष्टि खिला दें, सब कुछ निगल जाएगी और फिर भी ज़्यादा के लिए भूखी रहेगी।
So there is another
तो आपके भीतर प्रकृति का दूसरा आयाम है जो असीमित रूप से विस्तार चाहता है। आप खुद को किसमें लगाना चाहते हैं? यह इस पर निर्भर करता है कि आप कौन हैं। अगर आप भौतिक प्रकृति की तरफ़ जाते हैं तो आपको बस इतना ही पता चलेगा। अगर आप आंतरिक प्रकृति की तरफ़ जाते हैं, जो असीमित बनना चाहती है तो जीवन अलग होगा।
So if you have given in or if you have seen the ways of the inner nature are far beyond the ways of the physical nature,
तो अगर आप इस तरफ़ चल पड़े हैं, या आपने देख लिया है कि आंतरिक प्रकृति भौतिक प्रकृति से कितनी ज़्यादा परे है तो सहज रूप से आप जीवन में इसके अनुकूल परिस्थिति बनाने का चुनाव करेंगे। इस समझ के साथ ब्रह्मचर्य या संन्यास आध्यात्मिक प्रक्रिया का हिस्सा बना।
Celibacy,
अविवाहित रहना एक पश्चिमी सोच है। ये बस पुराने समय के योगियों की नकल करना है। ये सारी चीज़ें लोगों ने यूँ ही उठा ली हैं।
by people, if you're not aware of even
अगर आपको पता नहीं है, छह या आठ हज़ार साल पहले भी भारतीय योगियों ने पूरे अरब और यूरोप भर में यात्राएँ की। उन्होंने बहुत सी चीज़ें स्थापित की। जब प्राचीन फिनिशियन सभ्यता के लोग अरब में चीज़ें बना रहे थे, जब वो अपने साम्राज्य की नींव रख रहे थे, तब भी भारतीय वास्तुकार, भारतीय मूर्तिकार, भारतीय हाथी और भारतीय योगी वहाँ गए थे।
even then,
ये पाँच से छह हज़ार साल पहले की बात है। अगर हाथियों, मजदूरों, मूर्तिकारों, वास्तुकारों और योगियों का दल वहाँ पहुँचना था तो मतलब उनसे हमारे संबंध और भी पुराने समय से रहे होंगे।
isn't it suddenly one
उन दिनों एक दल एकदम से नहीं पहुँच जाएगा।
those days?
तो जहाँ भी वो गए,
So wherever they went, they did create some awareness of
उन्होंने अपने जीवन के तौर तरीकों के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाई।
of life. So people without
तो लोगों ने बिना जरूरी समझ के यूँ ही कुछ चीजें अपना ली।
that is how celibacy
इस तरह अविवाहित रहना दूसरी संस्कृतियों का हिस्सा बन गया।
other cultures. What came from
जो चीज बहुत गहरी समझ से आई थी, उन्होंने उसकी सतह को अपना लिया।
just.
ऐसा हर जगह होगा। योग को ही देखिए, अभी योग का मतलब केवल शरीर को तोड़ना मरोड़ना है, ये बस सतह है।